वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं फिजिक्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसमें हम पढ़ेंगे घर्षण के बारे में, यानी कि Friction क्या होता है, उसके एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं बेसिकली जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। चाहे आपका यूपी पीसीएस का एग्जाम हो, एमपी पीएससी का एग्जाम हो, कोई भी स्टेट पीसीएस हो या फिर वनडे एग्जाम हो, ये प्रश्न पूछे जाते हैं। तो फिजिक्स के वही टॉपिक हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिनसे प्रश्न बनता है, और बिल्कुल उतना ही पढ़ रहे हैं पॉइंट टू पॉइंट जो पूछा जाता है सेक्शन। हमें किसी भी सब्जेक्ट में पीएचडी नहीं करनी है, किसी सब्जेक्ट का ज्ञान ही नहीं बनना है, बस उतना पढ़ना है जितना आपका एग्ज़ाम क्लियर करवा दे। तो प्रीलिम्स लेवल की यहाँ पर हम प्रिपरेशन कर रहे हैं और लगभग हम सारे फैक्ट कवर कर लेते हैं जिसमें, और बाकी अगर हमारा कुछ भी बचता है तो हम प्रैक्टिस क्वेश्चंस में उसको सॉल्व करने वाले हैं। तो इसके बाद हम प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी लगाएंगे, तो लगातार बने रहें चैनल के साथ। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं घर्षण की, यानी कि Friction किसको कहा जाता है। तो वह बल जो कि वस्तुओं के संपर्क तल पर कार्य करता है। अब वह बल, इससे आप स्पष्टता समझ सकते हैं कि Friction एक प्रकार का फोर्स होता है। क्या होता है? फोर्स होता है, एक प्रकार का बल होता है। तो घर्षण क्या है? एक प्रकार का बल है जो कि वस्तुओं के संपर्क तल पर काम करेगा और सापेक्ष गति का विरोध करेगा। घर्षण क्या करेगा? गति का विरोध करता है। कोई गति कर रही है वस्तु तो उसका विरोध करेगा। वह घर्षण बल के रूप में जाना जाता है। तो घर्षण आप समझ गए हैं कि क्या होता है। घर्षण के प्रकार कौन-कौन से होते हैं? ये चार प्रकार का होता है। एक तो स्थैतिक घर्षण होता है, एक लोटनिक घर्षण होता है, सर्पी घर्षण होता है और द्रव घर्षण होता है। रेलवे में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा घर्षण का प्रकार नहीं है। इसके बाद लोटनिक घर्षण बल का मान सबसे कम होता है और स्थैतिक घर्षण बल का मान सबसे ज़्यादा होता है। बॉल बियरिंग एक ऐसा उदाहरण है जिसका उपयोग घर्षण को कम करते हुए घूर्णी या फिर रैखिक गति को सक्षम करने के लिए किया जाता है। तो घर्षण का अपने आप में बहुत महत्व होता है, बिना Friction के गति संभव नहीं है। गति करने के लिए Friction का होना बहुत आवश्यक होता है। घर्षण को कम करने के लिए तेल, ग्रीस जैसे स्नेहकों का यूज़ किया जाता है। रोलर को खींचने की अपेक्षा धक्का देना अधिक कठिन होता है। इसके बाद घर्षण के लाभ दिए गए हैं। घर्षण के लाभ क्या होते हैं? तो घर्षण हमें सतह पर चलने में मदद करता है। आपने देखा होगा हमारे जो जूते होते हैं, चप्पल होते हैं, उनमें इस प्रकार के कुछ ऐसे ऐसे डिज़ाइन बनी होती है नीचे उसके जो सोल में, उसमें इस प्रकार के तल, ये ऐसा होता है, डिज़ाइन कुछ बनी होती है। तो ये घर्षण को कम करने के लिए ही होता है। तो ये घर्षण जो है हमें सतह पर चलने में मदद करेगा। हम चिकनी या फिसलन वाली सतह पर नहीं चल सकते क्योंकि वहाँ घर्षण नहीं होता है। कार चलाने के लिए घर्षण आवश्यक होता है। किसी वाहन के टायरों और सड़क के बीच घर्षण बल वाहन को रोकने में मदद करता है।
स्केचिंग के लिए घर्षण आवश्यक होता है। चौक और ब्लैक बोर्ड के बीच घर्षण हमें लिखने में मदद करता है। गर्मी उत्पन्न करने के लिए दोनों हाथों को रगड़ने का काम के कारण घर्षण भी है। और माचिस की तीली घर्षण के कारण ही जलती है। आप माचिस की तीली को क्या करते हैं, उसकी जो रोगन ऐसे ऐसे बना होता है उस पर इस प्रकार से घर्षण करते हैं, रगड़ते हैं, तभी जाकर क्या होती है, वो जल जाती है तीली। घर्षण कम करने के तरीके ये भी एग्जाम में पूछे गए हैं। कौन कौन से तरीकों से घर्षण कम होता है? सतह को चिकना करके, घर्षण रोधी धातुओं का उपयोग करके, बॉल बियरिंग का उपयोग करके या फिर स्नेहक का उपयोग करके। तो ये सब घर्षण कम करने के तरीके होते हैं। इसके बाद आप पढ़ने वाले हैं कार्य, ऊर्जा और शक्ति की डेफिनेशन की कार्य क्या होता है, Work किसको कहते हैं, इसके डेरिवेशन एग्जाम में पूछे जाते हैं और मात्रक भी पूछा जाता है। फिर ऊर्जा और शक्ति के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले चलिए बात करते हैं कार्य की। यदि किसी वस्तु पर यदि किसी वस्तु पर बल लगाकर फोर्स लगा रहे हैं तो उसकी स्थिति में हम परिवर्तन कर रहे हैं तो इसमें जो क्रिया संपन्न हुई है उसको कार्य कहेंगे। कार्य तो वही है ना, जब हमने कोई काम कर लिया तो किसी वस्तु में हमने फोर्स लगाया, जैसे एक कार खड़ी है या फिर कार छोड़ी है, एक मेज़ के ऊपर बॉल रखी है या फिर किताब रखी है, इस किताब को हमें यहाँ पर हमने इस पर फोर्स लगा के इसको खिसका दिया, तो ये जो क्रिया हुई है इसको खिसकाने की, इसको कार्य कहा जाएगा। यदि बल लगाने पर वस्तु की स्थिति में परिवर्तन नहीं है तो किया गया कार्य नहीं होगा, मतलब जो कार्य किया हुआ है वो नहीं माना जाएगा। किसी बल द्वारा किया गया कार्य बल के विस्थापन की दिशा में अनुदिश घटक और विस्थापन के परिमाण के गुणनफल के रूप में परिभाषित किया जाता है। यानी कि कार्य बराबर बर, Work is equal to क्या होता है, बल गुणा विस्थापन। कार्य बराबर बल गुणा बल की दिशा में विस्थापन, ठीक है ना। तो W is equal to बल हो जाएगा, बल की दिशा में विस्थापन हो जाएगा इसकी गुणा में। ये इसका आप एक तरीके से मान सकते हैं। ऐसे फॉर्मूले भी पूछ लिए जाते हैं पीसीएस लेवल के एग्जाम में। कार्य एक अदिश राशि होती है, इसका एसआई मात्रक जूल होता है। ये मात्रक बहुत बार पूछा गया है, इसको जरूर याद रखें। एक जूल को ऊर्जा की मात्रा के रूप में परिभाषित किया जाता है। जब एक मीटर के विस्थापन पर एक न्यूटन का बल लगाया जाता है तो एक जूल बराबर एक न्यूटन गुणा एक मीटर हो जाता है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि जूल बराबर न्यूटन मीटर होता है। एक न्यूटन और एक मीटर तो ठीक है, न्यूटन मीटर कर लीजिए, एक का मतलब मतलब एक ही हो जाएगा। यदि कोई व्यक्ति किसी पिंड को पृथ्वी की सतह से ऊपर उठाएगा तो उसके द्वारा किया गया कार्य सकारात्मक होगा। यदि कोई व्यक्ति दीवार को धक्का देता है और वह विस्थापित नहीं होता है तो वह कोई कार्य नहीं करता है। ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। अगर कोई कार्य किसी व्यक्ति ने किया वो संपन्न नहीं हुआ तो कोई कार्य नहीं माना जाएगा, उसका कार्य गुरुत्वाकर्षण के बल के लंबवत होता है। यदि बल और विस्थापन परस्पर लंबवत होते हैं तो किया गया कार्य शून्य होता है। बल और विस्थापन लंबवत हो गए, ठीक है, जो हमने बल लगाया है, फोर्स लगाया है और जो फोर्स लगाया है उसकी दिशा में जो विस्थापन हुआ है वो लंबवत है तो किया गया कार्य शून्य माना जाएगा। ऐसे प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं ये फैक्ट कि किया गया कार्य शून्य कब होता है। बल और बल का विस्थापन परस्पर समानांतर हो, बल और बल, बल और विस्थापन परस्पर लंबवत हो, बल और विस्थापन परस्पर अनुक्रमानुपाती हो, समानुपाती, कुछ भी दे सकता है, तो आपको लंबवत याद रखना है, ठीक है ना। इसके बाद ऊर्जा, ऊर्जा क्या होती है? किसी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को उसकी ऊर्जा कहते हैं। Energy क्या कहेगी? कार्य करने की क्षमता ही तो कहलाएगी। ऊर्जा के अनेक रूप में, जैसे कि यांत्रिक ऊर्जा है, ऊष्मीय ऊर्जा है, प्रकाश ऊर्जा है, ध्वनि ऊर्जा है। इसको अगर आप डेली लाइफ पर अप्लाई करके देखेंगे ना कि हम, क्योंकि साइंस क्या है, साइंस को हम यूज़ करते हैं, हर दिन यूज़ कर रहे हैं साइंस को, ठीक है। तो अगर हम कोई काम भी कर रहे हैं तो Energy के साथ काम कर रहे हैं। कोई अगर क्रिया संपन्न हुई तो वो क्या है, एक Work हो जाता है। तो इसको आप डेली लाइफ पर अप्लाई करके अगर देखेंगे तो ये चीज़ें आप, ये जो कॉन्सेप्ट है वो आप कभी नहीं भूलेंगे। इसको आप डेली लाइफ पर अप्लाई कर लीजिए और इन कॉन्सेप्ट को बस याद रखिए। और जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है वो तो आपको बता दी जाती है, क्वेश्चंस के माध्यम से प्रैक्टिस भी करा दी जाती है, तो उसको भी आप आराम से याद ही कर सकते हैं। अब जो ऊर्जा है और कार्य दोनों का मात्रक जूल होता है, इतना याद रखिए। ऊर्जा भी अदिश राशि है, कार्य भी अदिश राशि है। और ये ऊर्जा के प्रकार आपने देखे लिए, यांत्रिक ऊर्जा, ऊष्मीय ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा और ध्वनि ऊर्जा। यांत्रिक ऊर्जा किसको कहते हैं? यह किसी पिंड के कुछ यांत्रिक कार्य करने की क्षमता प्रदान करती है। दो प्रकार की होती है। यांत्रिक ऊर्जा से प्रश्न पूछे जाते हैं, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा, इनके बारे में पूछा जाएगा। एक पिंड की स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जाओं का कुल योग इसकी यांत्रिक ऊर्जा कहलाती है। तो यांत्रिक ऊर्जा बराबर गतिज ऊर्जा धन स्थितिज ऊर्जा होता है। अगर पिंड की यांत्रिक ऊर्जा पूछे तो किस किस इक्वल टू हो जाएगा, उसकी गतिज ऊर्जा जितनी होगी और उसमें जो स्थितिज ऊर्जा होगी, ठीक है ना, ये इन दोनों को मिलाकर यांत्रिक ऊर्जा होती है। गतिज ऊर्जा क्या कहलाती है? वह ऊर्जा जो किसी वस्तु में उसकी गति के कारण हो रही है, जैसे साइकिल चल रही है तो साइकिल में गति के कारण जो Energy आ रही है उसको गतिज ऊर्जा कहेंगे। यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान m किलोग्राम है, चाल भी मीटर प्रति सेकंड है, तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी? Kinetic energy is equal to, kinetic energy is equal to हो जाएगा one upon two M V square, M V square. M is equal to द्रव्यमान हो गया, वी वेलोसिटी हो गई, ठीक है, मास इंटू वेलोसिटी का स्क्वायर हो जाएगा। ये आप इस प्रकार से निकाल सकते हैं, ये याद रखना है, ये फॉर्मूला कई बार एग्जाम में पूछा गया है। गतिज ऊर्जा भी एक अदिश राशि है। किसी पिंड की गतिज ऊर्जा उस पिंड द्वारा किए गए कार्य की माप होती है, वह अपनी गति के कारण कर सकता है। इस धारणा का अंतर्ज्ञान काफ़ी समय से है। तीव्र गति से बहने वाली जल की धारा की गतिज ऊर्जा का उपयोग अनाज पीसने के लिए किया जाता है। और ये मतलब जो चक्कियाँ हैं ये पहले ऐसी ही होती थी पुराने ज़माने, अब तो शायद ही भारत में कहीं पर एक आध जगह हो सकता है कहीं पर ऐसी चक्कियाँ हों, लेकिन पहले ऐसे ही अनाज को पीसा जाता। अब इलेक्ट्रिक चक्की हो गई है, है ना। तो लेकिन पहले क्या होता था, जो जल है, जल की धारा है, उसके, उससे जो ऊर्जा उत्पन्न होती थी उस ऊर्जा से चक्की चलती थी, वो चक्का चलता था, चक्की चलती थी और उससे अनाज पीसा जाता था या फिर गेहूँ पीसा जाता था।
तो पहले के ज़माने की जो चक्कियाँ अधिकांशतः कहाँ होती थी? घाट के आसपास होती थी, जहाँ पानी की सुविधा हो। इसके अलावा जलयान पवन की गतिज ऊर्जा का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर हमने इसके कुछ फैक्ट देखे, इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि जो एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। इसके बाद स्थितिज ऊर्जा क्या कहलाती है? वह ऊर्जा जो किसी वस्तु या निकाय की स्थिति अथवा दिशा के कारण हो। स्पष्ट है कि यदि कोई वस्तु किसी बल के अंतर्गत एक स्थिति से दूसरी स्थिति में लाया जाए, स्थितिज ऊर्जा क्या कहलाएगी? जो स्थिति के कारण या फिर स्थिति की अवस्था में है। तो कोई वस्तु है एक स्थिति से दूसरी स्थिति में लाई जा रही, कोई वस्तु अगर ऐसे इस प्रकार रखी है, इसको बदल के दूसरी तरीके से रख दिया, ठीक है ना, या फिर कहीं और रख दिया, तो इसके द्वारा जो किया गया कार्य है वस्तु की स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होगा। स्थितिज ऊर्जा के कई रूप होते हैं, जैसे प्रत्यास्थ ऊर्जा, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा, विद्युत स्थितिज ऊर्जा, ये सब होते हैं। स्थितिज ऊर्जा यानी कि potential energy is equal to M G H, ये याद रखना है, एम जी एच इसका मतलब फॉर्मूला होता है। एम बराबर द्रव्यमान है, जी बराबर गुरुत्वीय त्वरण है और एच is equal to height यानी कि ऊंचाई हो जाएगी। स्थितिज ऊर्जा के एग्जाम्पल देख लीजिए, ये एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, जैसे कि बांध के जलाशय में संग्रहित जल में स्थितिज ऊर्जा होती है, पेड़ की शाखा से लटके सेब या फिर आम में स्थितिज ऊर्जा होती है। तो पेड़ की शाखा से जो फल लटके रहते हैं उनमें क्या होती है? स्थितिज ऊर्जा होती है। एक तनी हुई धनुष और बाण प्रणाली में स्थितिज ऊर्जा का यूज होता है। घड़े की तनी हुई स्प्रिंग में प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा होती है। तनी हुई धनुष की डोरी में भी स्थितिज ऊर्जा होती है। इसके बाद शक्ति के बारे में पढ़ते हैं तो शक्ति को उस समय की दर से परिभाषित करते हैं जिससे कार्य किया गया है या फिर ऊर्जा स्थानांतरित हुई है। किसी बल की औसत शक्ति उस द्वारा, उस बल द्वारा किए गए कार्य और उसमें लगे समय के अनुपात से परिभाषित होती है। यानी कि शक्ति बराबर क्या हो जाएगा, किया गया जो कार्य है समय में किया गया कार्य, इसको शक्ति कह देंगे। तो इसको कार्य को डब्ल्यू से प्रेजेंट करते हैं, समय को टी से, तो डब्ल्यू अपॉन टी। तो इसको सीधे याद कर लीजिए, P is equal to W upon T, ये शक्ति हो जाएगी, पावर इज इक्वल टू. कार्य और ऊर्जा की भांति शक्ति भी एक अदिश राशि, इसका ऐसा ही मात्रक वॉट होता है, ये याद रखना है, डब्ल्यू से प्रेजेंट करते हैं। एक वाट का मान एक जूल सेकंड इनवर्स के बराबर हो जाएगा। अब जूल सेकंड इनवर्स क्यों, जैसे पावर इज इक्वल टू क्या पढ़ा, डब्ल्यू अपॉन टी पढ़ा ना, तो डब्ल्यू का यानी कार्य का मात्रक क्या था पढ़ा, अभी हमने पढ़ा जूल पढ़ा, जूल को प्रेजेंट करते हैं जे से, और समय का मात्रक आप जानते हैं सेकंड होता है। अब इसको इस प्रकार लिखेंगे तो power is equal to joule upon second हो गया, और इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं जूल, और ये ऊपर जाएगा तो सेकंड का इन्वर्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये मात्रक इस प्रकार से भी हो सकता है। अठारहवीं शताब्दी में भाप इंजन के प्रवर्तकों में से एक प्रवर्तक जेम्स वॉट के नाम पर शक्ति का मात्रक वॉट रखा गया है। शक्ति का बहुत पुराना मात्रक अश्व शक्ति है। एक अश्व शक्ति बराबर सात सौ छियालीस वाट यह मात्रक आज भी कार, मोटर बाइक इत्यादि निर्गत क्षमता को व्यक्त करने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आज हमने आज के वीडियो में जाना शक्ति क्या होती है, कार्य क्या होता है, ऊर्जा क्या होती है, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा के बारे में पढ़ा। साथ ही साथ हमने सबसे पहले घर्षण के बारे में पढ़ा था, Friction क्या होता है, Friction के लाभ देखे, Friction के कम करने के तरीके देखे और Friction से संबंधित कुछ तथ्यों को कवर किया। आई होप जानकारी अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो में इतना ही, इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। तब तक के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। Thank you for watching this video. More update के लिए telegram ग्रुप ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। Study For Civil Services के पेड वजह से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई जानकारी को फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much.